देखो प्रभास का ना बाहु बली से ही स्टाडम इतना तगड़ा था कि भली माल ने उनकी साहो आई थी, आदीपूरीश आई थी, रादेशाम आई थी, इनका बजट बहुत हाई था लेकिन फिर भी इन्होंने धाई सो करोड रूपे कमाये थे, लोग बाग पांच करोड न किया और उसके बाद अभी कल की थेटर में चली रही है, खतम नहीं हुई, उसके बाद चोटा सा गलिम्स डाल दिया, एक मूवी जिसका नाम है राजा साहब, और गलिम्स इतना चोटा, इतना चोटा, इतना चोटा कि भाई, प्रभास का चेरा भाई फिर मोघ्य दवर डिश्टोरी होगी कोौम्यborg सैंल 5 u स्टुरी प्हाइ cいます कि ये क्या होड़र्य श्चोरी भाई हम इतना मठ डरा देना कि यहां रादे-श्याम जैसे ठेटर छोड़ के आजाए और फिर बोले की भाई यह प्राबास को वापस से एकदम भिरते होनी देखना चाहते और वेसी भी इनका डायरेक्टर ने लव रोमेंस के अलावा कुछ भी डायरेक्ट निकरा है या डायरेक्ट कर रहा है तो मैं चाहता हूं कि यह जो मुवी उनक्दम हटकर लव इस्टूरी वाले एकदम प्राबास एकदम जो और दार मुवी बनके निकले जो हमको देखने में मज़ा आ जाए और वेसी भी मुवी 10 अपरेल के 25 में रिलीज होने वाली है भाई मुवी का इंतजार तो रहेगा और दिल पर हात रखके एकदम ओनेसली से क्यों न तो भाई ये मुवी में जरूर देखूआ ज और देखके लिए भाई